नमस्कार, मेरा नाम आलोक है। आप देख रहे हैं बिहार के सबसे बड़े यूट्यूब न्यूज चैनल LiveCities को। लोकसभा चुनाव की तैयारियां शुरू हो गई हैं। सभी सांसद अपने अपने क्षेत्र को जाने लगे हैं और जनता को बताने लगे हैं कि कितना विकास कार्य उन्होंने किया है पिछले पाँच सालों में। पिछले पाँच सालों में जो केंद्र से उन्हें राशि उपलब्ध कराई गई थी जनता के लिए काम करने के लिए, जनता के हित में काम करने के लिए, क्या उस राशि का उपयोग किया गया है या नहीं किया गया है? इस रिपोर्ट में आप जानिए क्या आपके सांसद ने आपके लिए जितनी राशि केंद्र से उनको भेजी गई थी उतना खर्च किया है या कुछ पैसा केंद्र को वापस लौटा दिया गया है। जरा देखिए इस रिपोर्ट में क्या है बड़ी बात। चुनाव आचार संहिता लग चुकी है, ऐसे में जिन सांसदों के कोटे की राशि बच गई है, चुनाव जीतकर आने वाले सांसद उसे खर्च करेंगे। सांसदों के फंड की निगरानी बिहार में योजना एवं विकास विभाग करता है। लोकसभा की वेबसाइट पर हर महीने इसका ब्यौरा जारी किया जाता है। हर एक सांसद को हर साल पाँच पाँच करोड़ सांसद निधि में मिलते हैं। बिहार के 40 सांसदों को पाँच साल में 1000 करोड़ मिले। बैंकों में रहने और पंद्रहवीं लोकसभा की कुछ राशि बचने के कारण सांसदों को 1012 करोड़ रुपए मिले थे। आइए अब हम जानते हैं विस्तार से किस सांसद के कोष में कितनी राशि बाकी है। Rajiv Pratap Rudy की अगर हम बात करें तो 15 करोड़ 60 लाख रुपए अभी उनके कोष में राशि बाकी है। यदि हम बात करें तारिक अनवर की तो उनके खाते में भी पाँच करोड़ एक लाख रुपए अभी बाकी हैं। बात जब हम कर रहे हैं satish chandra dubey की तो पाँच करोड़ बयालीस लाख रुपए बाकी हैं। वहीं जो सांसद हैं भोला सिंह, जिनका निधन हो चुका है, उनके खाते में भी तीन करोड़ सत्ताईस लाख रुपए अभी बाकी हैं। महबूब अली कैसर की जब हम बात कर रहे हैं तो दो करोड़ संतानवे लाख रुपए बाकी हैं। हरी मांझी के खाते में भी तीन करोड़ अंठावन लाख रुपए अभी बाकी हैं। कौशलेंद्र कुमार की जब हम बात कर रहे हैं तो उनके खाते में भी तीन करोड़ पंचानवे लाख रुपए बाकी है। Chirag paswan जो जमुई से सांसद हैं, उनके खाते में भी दो करोड़ पचास लाख रुपए अभी बाकी है। राजकुमार शर्मा के खाते की बात करें तो उनके खाते में भी चार करोड़ चौरासी लाख रुपए अभी राशि शेष है। राधा मोहन सिंह जो केंद्रीय कृषि मंत्री हैं, उनके खाते में भी चार करोड़ तीन लाख रुपए बाकी हैं। अजय निषाद के खाते की जब हम बात कर रहे हैं तो उनके खाते में भी दो करोड़ उनसठ लाख रुपए अभी बाकी हैं। डॉक्टर अरुण कुमार के खाते की बात करें तो पाँच करोड़ सत्तर लाख रुपए बाकी हैं। रमा देवी की बात करें तो चार करोड़ सत्ताईस लाख रुपए अभी बाकी हैं। संतोष कुमार की बात करें तो पाँच करोड़ इक्कीस लाख रुपए अभी बाकी हैं। जयप्रकाश नारायण यादव की बात करें तो चार करोड़ छियासी लाख रुपए बाकी हैं। बुलो मंडल की जब हम बात कर रहे हैं तो उनके खाते में भी तीन करोड़ सड़सठ लाख रुपए बाकी हैं। पप्पू यादव की जब बात कर रहे हैं तो तीन करोड़ अस्सी लाख रुपए बाकी हैं। Ram Kripal Yadav जो केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री हैं, उनकी जब हम बात कर रहे हैं तो उनके खाते में भी दो करोड़ पचास लाख रुपए बाकी हैं। Ram Vilas Paswan जो केंद्रीय खाद्य मंत्री हैं, उनके खाते में भी दो दशमलव छियासठ लाख रुपए बाकी हैं। Shatrughan Sinha की जब हम बात करें तो दो करोड़ चौंतीस लाख रुपए अभी भी उनके खाते में बाकी हैं। आपने देखा कुल मिलाकर जितने सांसद हैं बिहार की अगर हम बात करें तो उनके खाते में कितनी राशि इस वक्त अभी बाकी है, आपने इस रिपोर्ट में जान लिया है। आने वाले समय में क्या जब सांसद महोदय अपने क्षेत्र में जाएंगे, घूमेंगे, तो क्या वो नहीं कहेंगे कि जो राशियां उनके खाते में बच गई हैं उसका प्रयोग क्या समय रहते वो नहीं कर सकते थे? इन सवालों का जवाब क्या वो जनता को देंगे या आने वाले समय में पत्रकारों से ही बातचीत करते हुए कुछ अपने भावनाओं को साझा करेंगे? उससे भी LiveCities जरूर आपको रूबरू कराएगा। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें ताकि हर छोटी बड़ी खबरों के साथ हम आपको रूबरू करा सकें। धन्यवाद।